हाई गाईज वेलकम बैक माई यूट्यूब चैनल और मैं होजी चले स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसा स्क्रब शेयर करने जारी हूँ जिसको आपको रोजाना अपनी स्किन पे अपने फेस पे एन ने केरिया में अप्लाई करना है इससे आपके स्किन एक अलगी रेडियो और ग्लूइ बनेगी जिसके समाल से आप एजली घर बैठे ही अपने ब्लैक हेड्स वाइड्स को लुव कर सकते हैं और साथ साथ अपने स्किन को बहुत ही अच्छे से एक्स्फ्रीयेट कर सकते हैं यह आपके इसकिन में एक अलगी ग्लू लेकर के आएगा और बहुत ही ऊज़िए इंग्रेडेट के साथ इसको तैयार किया गया है वन वीक के लिए आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं और रोजाना आपको इसे अपने फेस पे अप्लाई करना है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और वीडियो स्टार्ट करने पहले हमेशा की तरह में चैनल और नियू है नहीं चाहिए हमें केवल इसका ऊपर का छिलका चाहिए या तो आप इसको मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड करके पीश सकते हैं या फिर आप इसके जस्ट को यानि की ऊपर के छिलके को ले सकते हैं मैं यहाँ पे इसका ओपर का छिर का लोगी यानि कि इसका जर्स्ट तो जैसे कि आप सभी को पता है कि नीवू में होता है vitamin C citric acid होता है जो कि हमारे skin के dust cells को remove करती है हमारे skin को गोरा बनाती है काले दाग दब्बो को दूर करती है इसके अलावा भी नीवू में बहुत सारे ऐसे गुण होते हैं जो कि हमारे skin मतलब हमारे skin से related कई चीजों को दूर करते हैं चाहे आपका acne हो गया wrinkle हो गया suntan हो गया या फिर कोई other skin diseases तो पहले हम यहां पर इसके dust को अलग कर लेते हैं तो हम ले लेंगे यहां पर एक grater तो vegetable grater और इससे हम इस नीवू के dust को अलग करेंगे यानि हमें इसे यहाँ पे लेना है और आप इसको वन वीक के लिए बना के रख सकते हैं तो देखिए हलका हलका इस बिद गरेगा और इसको यहाँ से पील कर लेना है तो चलिए इसको पील कर लेते हैं उसके बाद आप से मिलते हैं Okay मैंने यहाँ पर lemon just को ले लिया है और इतना जो just है यानि कि lemon जो पीर है यह sufficient है हमारी whole skin के लिए यानि हमारी whole skin के लिए face के लिए और देखिए lemon को मैंने यहाँ पर यह white कर दिया इसको तो अब हम इस lemon को रख देते हैं side में अब हम इसमें add करना है one spoon sugar बट ध्यान रखिए sugar आपको powder इस्तमाल करना है यानि कि आपको यहाँ पर पिसा हुआ जो पिसी भी चीनी होती है बिल्कुल बारिक हुई चीनी वो आपको यहाँ पर इस्तमाल करना है खड़ी चीनी बिल्कु coconut oil यानि कि नारियल का तीव अगर virgin coconut oil है तो वो भी यूज कर सकते हैं यह वाला है तो यह भी यूज कर सकते हैं बट coconut oil ही आपको इस्तमाल करना है तो इसलिए तो सबके घर में मिल जाएगा coconut oil और यह जो मैं आपको बता रही हूँ यह आपकी daily skincare में आएगा यानि कि आपको इसे daily apply करना है आप चाहें तो skip कर सकते हैं बट इसको daily apply करना है as a face glowing radiant treatment है यह तो one spoon डालेंगी और डालेंगी हम यूज कि हमें इसे अच्छे से mix करना है तो mix कर लेंगी इस तरीके से अभी हम यहाँ पर one spoon और लेंगे ताकि जो हमारा शुगर है वो इसमें बिलकुल डूबा रही है तो लगवक five spoon यानि पांच चमच यहाँ पर oil मैंने इस्तेमाल किया है तो यह one week के लिए sufficient है आराम से चल जाएगा आपको face in neck area में apply करना है तो अब मैं आपको बदाती हूँ कि नीवू का जो चिलका होता है यानि कि जो उसके just हो रहे हैं वो हमारी skin में किस तरीके से काम करते हैं और क्या-क्या इससे हमारी skin को फायदा होता है so friends यह हमारा जो natural scrub है वो बनके बिलकुल ready है आप इसको daily apply करना है अपने face पे और जब आप इसको apply करेंगे इसके बाद आप देखेंगे आपकी skin में एक अलगी radiant glow आपकी skin में feel होगा तो lemon peel यानि की नीबू के छिलकों में यानि इसके अंदर मिलता है gamma turpinin, d-limonin और citrol जैसे good पाय जाते हैं यह सभी खुबियां नीबू के छिलकों को antibacterial, antimicrobial बना दी हैं इस कारण skin समंदी कोई भी बिमारी जो भी होती है वो आप से दूर रहती है नीबू के छिलकों में calcium, magnesium, phosphorus, potassium और selenium जैसे खुबसूरत तोचा के लिए जरूरी तत्व पाये जाते हैं साथ ही vitamin C, vitamin A और beta-carotene पाया जाता है इससे नीबू के छिलके का paste हमारी damaged skin cells को repair करके skin को smooth और growing बनाता है इसके अलावा skin को tight रखता है vitamin A और C vitamin C और vitamin A हमारी skin में collagen synthesis को promote करते हैं इससे हमारी skin tight रहती है और skin में जूरियां आने की समस्या नहीं होती यानि की wrinkles जिससे बड़ती उम्र, pollution और depressed का असर हमारी skin पर नहीं पड़ता है इसके अलावा नीबू का जो छिलका होता है वो हमारी acne की समस्या को दूर करता है vitamin A हमारी skin में nail cells बनाने में मदद करता है जिससे damage और damage cells को हटाने का process तेज होता है और हमारी skin smooth और growing बनी रहती है vitamin A anti-flamentary properties के कारण acne की problem को हमारी skin से दूर रखता है magnesium हवाई skin में नमी बनाए रखने में मदद कर है यह skin की practical नमी को lock करने का काम करता है इससे रूखी हवा और सूर की harmful किरने यानि की ultra-valent जो किरने होती है वो हमारी skin को जल्दी से damage नहीं कर पाती यानि की यह एक तरह से skin product का भी काम करता है ताकि हमारी skin healthy और beautiful दिखे तो चलिए इसको face पे apply कर लेते हैं इससे apply करने के लिए यहाँ पे अपने बालों को पीछे कर लिया है और hand से आपको इसे पहले अपने face पे apply कर लेना है फिर massage करना है scrub में सबसे अच्छा जो tips होता है जो सबसे अच्छा step होता है वो होता है आपका massage करना आप जितने अच्छे से और जितनी देर तक massage करते हैं जादा glow और radiant आपके skin पे देखने को मिलती है तो चलिए इसको पहले हम अच्छे से apply कर लेते हैं आप चाहे तो brush का इस्तमाल कर सकते हैं बट यहाँ पे मैं अपने hand का ही इस्तमाल करूगी अच्छे से अपने skin पे हमें लगा लेना है और इसे हमेशा नहाने के पहले ही आपको apply करना है हमारे skin में तीन चीजों की सबसे ज़्यादा जरूरत होती है एक होता है vitamin E जो कि आपको किसी भी oil से मिल सकता है जैसे कि हमने यहाँ पे नारियर का तेल डाला तो इसमें भी होता है vitamin E उसके बाद हमें चाहिए होता है glycolic acid जो शुगर में बहुत ज़्यादा अच्छे प्रच्छन मात्रा में शुगर में पाया जाता है glycolic acid जो कि हमारे skin के blood circulation को बहुत ही तीजी से बढ़ा देती है और इसके साथ हमें चाहिए होता है vitamin C citric acid जो कि lemon में बहुत ज़्यादा पाये जाता है तो यह तीनों ही हमारे skin को बहुत अच्छा एक radiant glow देने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं और normally आपने देखा होगा कोई भी DIY इस्तेमाल करते हैं तो इन तीनों चीजों का इस्तेमाल जरूर करते हैं क्योंकि यह तीनों ही हमारे skin को glow करने के लिए दाग धंबों को दूर करने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं तो आपको बस circular motion भी इस तरीके से massage करना है रोजाना जब भी आप नहाने जाते हैं तो उसमें से 20 मिनट अपने लिए निकालें और इस तरीके से massage कीजिए उसके बाद 20 मिनट 25 मिनट आपको अच्छे से massage करने के बाद जब आप नहाने जाते हैं तो वहाँ पे normal herbal जो natural face wash होता है उससे अपने face को wash कीजिएगा पर आप नहीं करना है जाए आप लड़की हो या woman हो या फिर कोई लड़का हो उसके लिए भी मैं यह कहूंगी कि skin पर अपने face नहीं मतलब अपने face पर आपको soap इसी रूस नहीं कहता है क्योंकि soap जो होता है कुछ time जब आप start करते हैं उस time तो आपका skin बहुत soft रहता है बट उसके बाद यह आपके अंदर की जितनी भी नमी होता है उसको खीश लेता है और आपका skin जो फेस है वो बिल्कुल रूखा हो जाता है ड्राइग हो जाता है तो अच्छे से हमेंसे मसाज करना है शुगर को इसलिए मैंने यहां पे बोला कि आपको बिल्कुल PCV चीनी लेनी है ताकि जो दरदरी चीनी होती है उससे इसका वागर आप करेंगे तो बहुत तेजी से आप नहीं कर सकते हैं हलकी हाथों से आपको करना पड़ेगा और जो शुगर जो चीनी PCV होती है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से हमारे स्किन पर एब्सोर्ड भी होती है और बहुत अच्छा काम करती है तो हमें इस तरीके से अपने लेफ से करते हुए अपने चिक्स की मसाज करनी है इससे क्या होता है हमारे जो चिक्स होता है वो टाइट होता है और फ्लफी रहता है चिली इसको वाश कर लेते हैं मैंने यहाँ पर अपने फेस को नॉर्मल पानी से वाश कर लिया है आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर कोई भी फेस वाश का इस्तमाल नहीं किया है केवा नॉर्मल पानी को लेकर के मैंने अच्छे से वाश किया है और इसको क्लीन कर लिया अपने टॉबल से तो आप देख सकते हैं एक अलग सा शाइन रहता है स्किन में और ग्लो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है तो आप आपको यह जानकारी यूसफुल लगी होगी और फोड़ी सी डिफेंट लगी होगी तो रोजाना इसको इसको इस्तमाल कीजिए अपने स्किन को रिटेंट रखने के लिए आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो चलिए फिर से मिलते हैं और नई वीडियो को सा ता तर दो लिए बाइबाई टेक किया है आपने ख्याल हो कि आखो गुद्धी बाइबाई